देश की राजधानी दिल्ली में लगातार चौथे दिन भी यानी शनिवार की शाम को भी बारिश हुई। ऐसे में मौसम विभाग के अनुसार 2 अप्रैल यानी रविवार को भी राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में बादल छाए रहेंगे। वहीं आज न्यूनतम तापमान 16 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। बता दें, दिल्ली में लगातार हो रही बारिश से प्रदूषण का लेवल नीचे आ गया है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार दिल्ली में शनिवार को एक्यूआई सतहत्तर दर्ज किया गया, जो संतोषजनक श्रेणी में आता है। बता दें, मार्च के महीने में उम्मीद से अधिक बारिश हुई तो वहीं अप्रैल के पहले दिन भी बारिश हुई। वहीं आपको बता दें, मौसम विभाग के अनुसार आज यानी रविवार को भी दिल्ली में बादल छाए रहेंगे। सोमवार को बारिश की हल्की संभावना है, जबकि 6 अप्रैल तक न्यूनतम तापमान 16 डिग्री तक पहुंचने की आशंका है। साथ ही दिन का अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है, यानी सप्ताह के अंत तक तापमान में बढ़ोतरी की संभावना है। वैसे 6 अप्रैल तक आसमान में बादल छाए रहेंगे। भारत मौसम विभाग के मुताबिक 3 अप्रैल से तापमान बढ़ना शुरू होगा और 5 अप्रैल तक आते आते तापमान 32 डिग्री तक पहुंच जाएगा। IMD के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ का असर अभी बना हुआ है, इसके कारण रविवार को भी बारिश का अनुमान है। इससे पहले बीते गुरुवार को भी मौसम का मिजाज अचानक बदल गया था। सुबह धूप खिलने के बाद शाम होते होते मौसम ने करवट ली थी, जिसमें दिल्ली NCR में शाम होते होते तेज हवा चलने के साथ ही झमाझम बारिश हुई। ऐसे में कई इलाकों में विद्युत आपूर्ति भी काफी देर तक के लिए बाधित हो गई थी। इससे तापमान में भी गिरावट दर्ज हुई। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।